दिख रही है तो दो राजियों की सत्ता कॉंग्रेस के पास जाती दिख रही है इस वीडियो में बात मद्ध प्रदेश के एक्जिट पोल की करेंगे मद्ध प्रदेश के एक्जिट पोल ने BJP की बले-ले गर दी है 230 विधानसभाद चुनाव वाले राज में इस पश्ट बहुमत के साथ BJP सरकार में वापती करती दिखाई दे रही है News 24 चानक के और India Today Access ये दो एग्जिट पोल हैं जिनमें BJP को 150 से ज़्यादा सीटे मिलती दिख रही है ABP सी वोटर के एग्जिट पोल को छोड़ दें तो बाकी के तमाम एग्जिट पोल बता रहे हैं कि BJP की सरकार बननी तय है मैं तो हमेशा आत्म विस्वास से भरा रहा और मनें सदेब कहा कि जो एग्जिट पोल कह रहा है वो लगवग जन भावनाएं हैं और हम भारी बहुमत से जीतेंगे एग्जिट पोल के आखनों पर यकीन करें तो सवाल ये है कि वो क्या वजहें रही जिनके चलते BJP इतने बड़े बहुमत से सत्ता में आती दिख रही है यूँ तो इसकी कई वजहें हो सकती हैं लेकिन सियासी जानकारों का कहना है कि शिवराज सरकार की एक योजना ने पूरा खेल पलट दिया शिवराज की लाडली बहन इसकीम को चुनाव का सबसे बड़ा गेम-चेंजर माना जा रहा है इसी साल के मार्च महीने में शिवराज सरकार ने इस योजना को लॉंच किया था लाडली बहन इसकीम के तहट हर महीने महिलाओं के खाते में राज्य सरकार साड़े बारा सो रुपे भेशती है शुरुआत में 1000 रुपे मिलते थे लेकिन चुनाव से एन पहले सितंबर महीने में 2500 रुपे और बढ़ा दिये गए चुनाव प्रचार के दौरान शिवराज सिंग चौहान ने हर मंच से इस योजना को खूब भुनाया और इसलिए मेरे मन में भी आया कि सगा भाई अपनी बहन को साल में एक बार कुछ नपूछ देता है तूभी तो सगाय दे कुछ लेकिन लगा कि एक बार देने से काम नहीं चलेगा कम से कम महीने में एक बार तो देना पड़ेगा एक बार का पैसा तो जल्दी खर्चा हो जाता है। तब मन में आया कि ऐसा करूँ के हर महीने एक हजार रुपया अपनी बेहनों के खाते में डालू तो उनकी जिंदगी में आनंद और प्रसनता आए। इतना ही नहीं प्रधानमंत्री नरेन मोदी ने भी एक चुनावी तभा में शिवराज तिंग चौहान की इसकीम की दिल खोल कर तारीफ की। 76.03.03 महिलाओं ने वोट डाले। ऐसा नहीं था कि सिर्फ बीजेपी ने महिला वोटरों पर फोकस किया हो। कॉंग्रेस ने भी महिलाओं के लिए वादों का पिटारा खोल दिया था। शिवराज तिंग चौहान की लाडली बहन योजना का होगा। इस वीडियो में फिलाल इतना ही जल्दी नया वीडियो लेकर आपके सामने फिर आएंगे बने रहें नियूज नेशन पर। पांच राज्यों के नतीजों को 2024 लोगसभा चुनाव का सेमी फाइनल माना जा रहा है। लिहाजा नतीजों का इंतजार पूरे देश को है। नतीजे तो दो दिन बाद आएंगे लेकिन उससे पहले तमाम चैनलों के एक्जिट पोल आ गए है। दो राज्यों में कुरसी BJP को मिलती दिख रहे हैं।